Bioremediation के अंतर्गत समझेंगे क्या होता है biopiles and landfarming. Start करते हैं बिना देरी किए हुए। ये दो इमेजेस हैं। पहली इमेज है biopiles, यहाँ पर एक ढेर जैसा नजर आ रहा है, ठीक है ना, वहाँ पर ट्रीट किया जा रहा है, और यहाँ पर एक खेत जैसा नजर आ रहा है, ठीक है ना, इसकी वजह से इसको नाम दिया गया landfarming. ये दो तरीके हैं, इन दोनों के बारे में हम बताने वाले हैं और इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है वो भी समझाएंगे। स्टार्ट करते हैं। देखो, पहली चीज जो सिमिलरिटी है कि ये दोनों ही कैसे हैं, एक्स सीटू Bioremediation है, यानी कि ये जो इकट्ठा है ना, जो कचरा इकट्ठा है, ठीक है ना, मिट्टी जो कंटेमिनेटेड है, यहाँ पर भी इसको कहीं और से लाया गया है और यहाँ पर इसको ट्रीट किया गया है, किया जा रहा है, इस वजह से कैसे हैं एक्स सीटू Bioremediation, ठीक है। लेकिन इन दोनों में अंतर है, ठीक है ना, कि किस तरीके से इनको ट्रीट किया जा रहा है इस चीज़ पर अंतर है, साथ में इसमें किस तरीके के contaminants हैं, किस तरीके के प्रदूषक होते हैं, उसके अकॉर्डिंग या फिर ये यूज करते हैं या फिर ये यूज करते हैं। अब हम समझेंगे कि कैसे, कब कौन से तरीके को यूज करना चाहिए। स्टार्ट करते हैं। पहला है biopiles. पाइल्स बोले तो इतना समझ लो कि इसमें एक ढेर लगा दिया जाता है, ठीक है ना, इस तरीके से। सो biopiles इन्वॉल्व एक्सकेवेटिंग, ठीक है ना, एक्सकेवेटिंग मीन्स क्या होता है कि इसको कहीं और से लेकर आओ पूरा, ठीक है ना, खोद कर लाओ, यहाँ पर इकट्ठा कर दिया, ठीक है ना। And containing contaminated soil in a pile और कंटेनर, एक कंटेनर में इसको पूरा ढेर लगा दिया जाता है, इकट्ठा कर दिया जाता है, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या फिर अदर जो कंडीशंस होती हैं यहाँ प्रोवाइड की जाती हैं, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे वो ग्रो कर सकें, तेजी से वो ग्रो कर सकें, ठीक है ना। सो वो प्रमोट करने के लिए, ठीक है ना, to promote the growth of micro organism that can degrade the contaminants in the soil, ठीक है, ये सब किया जाएगा। अब क्या होता है, इसका यूज कैसे होता है, जरा समझो। यहाँ पर क्या किया गया था, यहाँ मिट्टी का एक ढेर लगाया गया, ठीक है ना, यहाँ पर इनके थ्रू ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और भी पोषक तत्व भेजे गए। यहाँ पर जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होंगे तेजी से ग्रो करेंगे और इसको ट्रीट करेंगे, साफ करेंगे। इसको यूज कब किया जाता है, biopiles are often use to remediate highly contaminated soil, ठीक है ना, with complex mixture of organic pollutant, petroleum हो गया या फिर इंडस्ट्रियल केमिकल, यानी ऐसी मिट्टी जिसमें बहुत सारा केमिकल्स हैं, बहुत ही ज़्यादा प्रदूषित है, ठीक है ना, तब इसका तरीका यूज किया जाता है, ये तरीका, ठीक है। So biopiles can be an effective remediation option for contaminated soil that require rapid cleanup such as those found in industrial sites. मान लो जो इंडस्ट्रीज लगी थी वहां से बहुत सारा बहुत ही खतरनाक कचरा निकलता है, तो उसको आप बहुत देर तक आप नहीं कर सकते हो कि खुले में छोड़ दिया, धीरे धीरे ट्रीट हो रहा है, नहीं, उसको बहुत जल्दी से ठीक करना होगा क्योंकि बहुत ही खतरनाक है। तो यहाँ पर यूज किया जाएगा biopiles का तरीका, ठीक है ना। ये स्पेस भी कम लेता है क्योंकि एक के ऊपर नहीं इकट्ठा कर दिया जाता है, इसलिए स्पेस कम लेता है और काफ़ी तेज़ी से ट्रीट किया जा सकता है। तो ये है हमारा biopiles. दूसरा होता है landfarming. यहाँ पर आपको दिख रहा है वही कचरा कैसा फैला दिया गया बहुत ही दूर दूर तक, ठीक है ना, खेत में जैसे फैलाया जाता है।
इसके बाद क्या होता है, landfarming on the other hand involve spreading contaminated soil. तो वहाँ पर इकट्ठा किया जा रहा था, यहाँ पर फैलाया जा रहा है, ठीक है ना। कहाँ पर एक कोई एक सरफेस होती है, ठीक है ना, एक सरफेस बनाई जाती है, वहाँ फैला दिया जाता है। फिर यहाँ पर न्यूट्रिएंट्स, पोषक तत्व, पानी, ऑक्सीजन, ये सब प्रोवाइड करने की कोशिश की जाती है, ठीक है। इसको बार बार इनकी जुताई भी की जाती है क्योंकि जो निचली परत है ऊपर आ जाए। And soil is then tilled, जुताई की जाती है टू प्रमोट माइक्रोबियल एक्टिविटी, ठीक है ना, जिससे कि यहाँ माइक्रोबियल एक्टिविटी को प्रमोट किया जा सके, सूक्ष्म जीव बड़ी तेज़ी से एक्टिव हो सके, और वो क्या करते हैं, इसको डिग्रेड करते हैं। इसका यूज किया जाता है लेस कंटेमिनेटेड soil को, ठीक है ना। जब मिट्टी प्रदूषित तो है लेकिन बहुत ही ज़्यादा प्रदूषण नहीं है, ठीक है ना, यानी कि उसमें जो कंसंट्रेशन है पोल्यूटेंट का वो कम है, ओके। जैसे मान लो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ जब आती हैं, खेतों से जब एक्टिविटी होती है तो वहाँ भी कुछ चीज़ें निकल के आती हैं, उनको डिग्रेड करना हुआ तो यही सब काम करते हैं। ऑयल स्पिल हुआ है, ठीक है ना, तो भी ये तरीका यूज किया जाता है। ये बेसिकली लो कॉस्ट है। जो वो तरीका था बायोपाइल, इससे थोड़ा ज़्यादा उसको कॉस्टली होता था, लेकिन वो ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है? क्योंकि बहुत ही डेंजरस जो वहाँ पर जो मटेरियल है वो बहुत ही डेंजरस है, इस वजह से तेज़ी से उसको ट्रीट करना हुआ, इस वजह से यूज किया biopiles का। लेकिन ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा डेंजरस मटेरियल नहीं है, खतरनाक नहीं है contaminants, तो इसको यूज करते हैं। ये लो कॉस्ट होता है, इस वजह से यूज किया जाता है। लेकिन रिक्वायर्स लार्जर लैंड एरिया, वहाँ तो इकट्ठा कर दिया जाता था, ठीक है ना, तो कोई बहुत ज़्यादा एरिया नहीं चाहिए, यहाँ तो फैलाना पड़ रहा है तो एरिया ज़्यादा चाहिए, साथ में ये टाइम भी ज़्यादा लेता है। लेकिन इसका यूज क्यों किया जाता है? पहली बात तो इनके लिए ये बेहतर तरीका यही है जहाँ पर स्पेस की कमी नहीं है, साथ में लो कॉस्ट होता है, ओके। तो ये है हमारा landfarming. इन दोनों में डिफरेंस क्या है समझ लें। Biopiles are more intensive remediation technology that can be effective for highly contaminated soil. जब मिट्टी बहुत ही ज़्यादा प्रदूषित होती है तब यूज करते हैं biopiles का, ठीक है ना। बहुत ही इंटेंसिव यानी बहुत ही फोकस रखना पड़ता है जब ये काम हो रहा होता है। landfarming में इतनी कोई दिक्कत नहीं है, इसमें आराम से होता रहता है धीरे धीरे। ये तब यूज किया जाता है जब जो प्रदूषण होता है वो बहुत ज़्यादा नहीं होता है, या फिर कहें कि बहुत खतरनाक नहीं होता है, ओके। सो डिपेंड करता है, the choice of which technology to use depends on the nature and extent of contamination and other site specific factors. मान लो जहाँ से प्रदूषक लाया जा रहा है उसको बहुत दूर नहीं ले जा सकते, और जहाँ पर ट्रीट करना पड़ रहा है वहाँ पर जगह की कमी है, तो biopiles यूज कर लेते हैं, ठीक है ना। अब पता चला कि खेतों के पास ही है तो एक खेत इसी के लिए डिसाइड कर लिया कि वहाँ पर ट्रीट कर रहे हैं तो landfarming यूज कर लेंगे, या फिर अगर contaminants बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है ना, प्रदूषक, तो biopiles यूज करेंगे, कम है तो landfarming यूज कर लेंगे। तो यह डिपेंड करता है कि आप कौन सा तरीका यूज करना चाहते हैं, ओके।